Hello friends, welcome back to my channel. My name is Ankur Mendiratta. दोस्तों अभी अभी bhediya देखकर आया हूं और इस वीडियो में हम bhediya का रिव्यू करने वाले हैं। देखो, जब मैं मूवी देख रहा था ना तो दो बहुत बड़े क्वेश्चंस आ रहे थे मेरे माइंड में, एक varun dhawan को लेकर और एक मूवी को लेकर। वो क्या है, वीडियो को पूरा देखना, आपको सब कुछ समझ आ जाएगा। मैं आपको बता दूं, बिल्कुल स्पॉइलर फ्री रिव्यू होगा, इसलिए पूरा देख लेना आराम से। बात करें अगर स्टोरी की, तो स्टोरी के बारे में सिर्फ इतना बताऊंगा कि varun dhawan जो है प्राइवेट कंपनी में नौकरी करते हैं, उन्हें कॉन्ट्रैक्ट मिलता है अरुणाचल प्रदेश जाकर जंगल के बीच से सड़क निकालने का। जब वो वहां जाते हैं तो उनके साथ क्या-क्या कांड होते हैं, उसके लिए आपको फिल्म देखनी पड़ेगी। मैं बात करूं स्क्रीन प्ले की, तो भाई स्क्रीन प्ले जो है बहुत इंगेजिंग है, फास्ट पेसिंग है, आपको कहीं पर भी नहीं लगेगा क्या देखने को मिल रहा है। हाँ, फर्स्ट हाफ थोड़ा सा और ट्रिम हो सकता था, वहां पर स्टोरी को डेवलप किया गया है जो कि अच्छी बात है, कैरेक्टर के साथ इंट्रोड्यूस कराया गया है। मैं ये फिल्म ना टेक्निकल पॉइंट्स में बहुत शानदार है, हम आगे बात करेंगे। सेकंड हाफ जैसे आता है स्टोरी अपना पेस पकड़ती है और अपने मेन मोटिव की तरफ निकल पड़ती है। यहां पर आपको अमर कौशिक ने मैसेज देने की कोशिश की है, मैसेज बहुत क्लियर एंड लाउड है, आप जाएंगे देखेंगे तो आपको सब कुछ समझ आ जाएगा। भाई इस फिल्म के अगर मैं टेक्निकल पॉइंट्स की बात करूं तो नंबर वन पर आती है सिनेमेटोग्राफी। क्या कैमरा वर्क है, इतनी खूबसूरती के साथ अरुणाचल प्रदेश को दिखाया गया है कि आपका मन करेगा बैक पैक करो, नेक्स्ट टूर अरुणाचल प्रदेश का ही करना है। बहुत ही बहुत खूबसूरत प्लेस है और हेड्स ऑफ है अमर कौशिक को, उनके विजन को। देखो ये फिल्म क्या होती है, फिल्म जो है ना डायरेक्टर की औलाद होती है, उसके बच्चे के समान होती है। उनको जो डायरेक्टर होता है ना, फिल्म को अपने पित, एक पिता की तरह पालता है। कैसे? देखो उन्होंने सोच रखा था मुझे इस तरीके से फिल्म को प्रेजेंट करना है, इस तरीके से लोगों के सामने लेकर आना है, और उसमें पूरी तरीके से कामयाब हुए हैं। स्क्रीन प्ले सेकंड हाफ का बहुत जानदार है। बीजीएम भाई इतना बढ़िया है, इतना शानदार है, टेंशन क्रिएट करता है। इस तरीके के फिल्म में ना बीजीएम बहुत मायने रखता है और यहां पर वो बहुत अच्छे तरीके से कामयाब हुए हैं। साउंड डिजाइन मतलब पत्तों पर चलने की आवाज, पानी की आवाज, पंछियों के चहचहाने की आवाज, इसको बहुत अच्छे तरीके से दिखाया गया है। मतलब जो इसका पोस्ट प्रोडक्शन का काम है ना, एक नंबर है, एक नंबर। वीएफएक्स बहुत बढ़िया है, ग्रीन और डार्क कलर जो यूज किया गया है उसके कारण आपको फिल्म बहुत इंगेज करती है। भाई अगर मैं बात करूं, इसमें एक डायलॉग आता है kriti sanon का, वो कहती हैं कि जंगल जो है ना हिंदुस्तान की, इंडिया की लंग्स हैं, और अगर उन लंग्स को ही आप काट दोगे तो आप जियोगे कैसे। ये कि वन लाइनर डायलॉग इस फिल्म को जीने के लिए काफी है। भाई बात करें परफॉर्मेंसेस की, दीपक डोबरियाल बहुत अच्छा काम किया है उन्होंने, जो नॉर्थ ईस्ट वाला टोन पकड़ा है सुनकर मजा आ जाता है। एक नॉर्थ ईस्ट एक्टर भी है, उन्होंने भी अच्छा काम किया है। दीपक बनर्जी, अभिषेक बनर्जी सॉरी, उन्होंने भाई क्या काम किया है। ये बंदा यार कॉमेडी इतनी फाड़ू करता है ना, जो देखकर मजा आ जाता है। अब हम आते हैं varun dhawan पर। देखो varun dhawan का जो कैरेक्टर है ना, उसमें बहुत सारी लेयर्स हैं। देखो हैरान, परेशान, अफसोस, हंसाना, डरना, ये चारों पांचों जो मैंने आपको बताया है ना, इनके बहुत अलग-अलग भाव होते हैं। तो varun dhawan ने इनको बहुत अच्छे तरीके से डिफ्रेंशिएट किया है, जिससे आपको लगता है कि वो ओवर एक्टिंग नहीं कर रहे हैं, सारे भाव को बहुत अच्छे तरीके से अपने फेस पर लेकर आते हैं। भाई मजा आ जाता है। अमर कौशिक का डायरेक्शन एक नंबर है, बहुत बढ़िया है। और क्लाइमैक्स तो भाई इस फिल्म की जान है। आप एंड में तो इस फिल्म से कनेक्ट हो ही जाएंगे जब आपको kriti sanon का सच समझ आता है। भाई kriti sanon का बहुत कम काम है, पर जब जब वो स्क्रीन पर आई हैं अपने इनोसेंस, अपने फेस एक्सप्रेशन से दिल जीत लेती हैं। मजा आ गया देखकर। अब जो मेरे दो क्वेश्चन थे वो ये हैं कि भाई पब्लिक कहाँ है? पांच से छह लोग थे पूरे थिएटर में, पब्लिक देखने ही नहीं आई। और दूसरा है varun dhawan के लिए, जब आप में इतना टैलेंट है, आप अच्छी स्क्रिप्ट चूज कर सकते हैं, तो वाई भाई वाई आप अपने पापा की फिल्म्स क्यों करते हैं? से big no to David Dhawan sir. अब उनका वक्त खत्म हो गया है, आपको अलग स्क्रिप्ट चुननी चाहिए, इस तरीके की स्क्रिप्ट चुननी चाहिए। बदलापुर, अक्टूबर और ये bhediya आपकी one of the best performance है इसमें। मुझे फिल्म देखने में मजा आया, अच्छी लगी। आप जाइए, वक्त बर्बाद नहीं होगा, बहुत ही शानदार फिल्म है। मैं रेटिंग देना चाहूंगा इसको चार स्टार आउट ऑफ फाइव। इस वीडियो में इतना ही। कुछ अच्छा लगा चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching.